तो दोस्तों यहाँ पे बहुत से लोग गॉडजिला वर्सेस कॉन्ग की फाइट को बैटमैन वर्सेस सुपरमैन की फाइट से कंपेयर कर रहे हैं, जहाँ एक तरफ वो लोग को एक दूसरे के अगेंस्ट फाइट करवाया जाता है, लेकिन बाद में उनको उनसे भी बड़े सुपर विलन से फाइट करनी होती है, जैसे कि डूम्सडे। और वैसे भी दो तीन बार लोगों को ट्रेलर देखने के बाद ये समझ में आया, कुछ लोगों को तो पहली बार में समझ में आया कि यहाँ पे गॉडजिला और कॉन्ग के अलावा एक और मॉन्स्टर है जो कि ह्यूमंस के थ्रू बनाया गया है, जिसका नाम है मेका गॉडजिला। क्या यही वो चीज़ है जो गॉडजिला को भड़का रहा है, जिसकी वजह से वो शहर में आ गया कॉन्ग से फाइट करने? और यहाँ पे कॉन्ग जो कि हम लोग को लास्ट टाइम स्कल आइलैंड में दिखाई दिया था, वो ह्यूमंस के साथ क्या कर रहा है और उसे कैसे लोग बांधे हैं और उसका साइज इतना बड़ा हो गया तब भी वो कैसे ह्यूमंस के कंट्रोल में, आज सब हम लोग डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके ये बताइए कि गॉडजिला वर्सेस कॉन्ग में कौन सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है और आपके हिसाब से कौन जीतेगा। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए आए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाए। तो दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं यहाँ पे एक सीन की, जहाँ पे हम लोग देख सकते हैं टोक्यो में यहाँ पे कुछ लोग भाग रहे हैं और हम लोग देख सकते हैं एक झलक जो कि एकदम एग्जैक्टली गॉडजिला जैसा लग रहा है, लेकिन वो गॉडजिला है नहीं, वो मेका गॉडजिला है। क्योंकि अगर हम लोग ध्यान से देखें उसकी बॉडी को तो मेटालिक है, प्लस उसकी बॉडी से जो ग्लोइंग लाइट आ रही है वो रेड कलर की है। और अगर हम लोग गॉडजिला को देखें कोई भी मूवीज़ में, तो गॉडजिला में जब भी एंग्री होता है, गुस्सा होता है, फाइट करने के लिए आता है, तो उसकी जो लाइट होती है वो ब्लू कलर की होती है। तो यहाँ पे ये मेका गॉडजिला ही है। लेकिन इसके अलावा हम लोग जो पहला शॉट देखते हैं, उसमें लोग कॉन्ग को एक नेवी बोट में ले जा रहे हैं अपने शहर में। अब यहाँ पे हर किंग कॉन्ग मूवी में आदमी ये देखा होगा कि यहाँ पे लोग कॉन्ग को पकड़ लेते हैं, ले आते हैं और यहाँ पे कॉन्ग ने आपको आज़ाद करके शहर में इधर से उधर करने लगता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे कॉन्ग को कंट्रोल करने का उनके पास एक तरीका है। यहाँ पे हम लोग को एक छोटी लड़की दिखाई गई है जो कि बताती है कि वो कॉन्ग से कम्युनिकेट कर सकती है। अब यहाँ पे ये जो लड़की है, ये जो ऑर्गेनाइजेशन इनके पास पहले से थी या फिर ये एक्चुअली में कॉन्ग स्कल आइलैंड में रहती थी, क्योंकि अगर हम लोग उस मूवी को देखें तो वहाँ पे भी कुछ लोग थे जो कि कॉन्ग के साथ ही रहते थे और कॉन्ग उनकी रक्षा करता था। तो हो सकता है उनमें से एक ये वही लड़की हो, तो ये लोग कॉन्ग को ले आ रहे हैं तो उसके साथ उस लड़की को भी ले आए अपने साथ, और उनके बीच एक अच्छा रिलेशन भी दिखाया गया जैसे कि हम लोग ट्रेलर में देख सकते हैं। लेकिन दोस्तों उसी के बाद अगले सीन में गॉडजिला की एंट्री हो जाती है और वही नेवी बेस पे अटैक कर देता है। अब यहाँ पे जो नेवी के लोग होते हैं वो वापस गॉडजिला पर अटैक करने लगते हैं और यहाँ पे फैंस को ये बात समझ में नहीं आती भाई कि गॉडजिला जो कि अपनी मूवी में किंग गिडोरा से फाइट करके उसे ख़त्म किया था, ह्यूमंस को बचाया था, वो आखिरकार ऐसा क्यों कर रहा है, आखिर क्या हो गया उसके साथ? क्योंकि फैंस को लग रहा था कि चलो कॉन्ग वर्सेस गॉडजिला फाइट हो रही है, लेकिन यहाँ पे फैंस गॉडजिला को इविल नहीं देखना चाहते, क्योंकि फैंस गॉडजिला को उतना ही पसंद करते हैं जितना कि कॉन्ग को। दोस्तों यहाँ से शुरू होती है मूवी की पहली बैटल। हम लोग देख सकते हैं कि कॉन्ग अभी भी चेन में है और वो नीचे देखता है गॉडजिला पे, फिर उसके बाद गॉडजिला ऊपर कॉन्ग पे आके अटैक कर देता है। फिर हम लोग अगला शॉट देखते हैं गॉडजिला वर्सेस कॉन्ग का, और यहाँ पे कॉन्ग आज़ाद हो गया है। या तो उसने गुस्से में अपनी चेन खुद ही ब्रेक कर ली होगी, या फिर दोस्तों जो लोग कॉन्ग को लाए थे उन्हें अब ये लग रहा है कि वो गॉडजिला से ऐसे फाइट नहीं कर पाएंगे, उन्हें कॉन्ग को आज़ाद करना पड़ेगा, तभी हम लोग को ये एपिक बैटल दिखाई देती है। लेकिन दोस्तों ये जो पहला फाइट सीन है इसे देख के तो ये क्लियर हो गया कि इसमें जीतेगा गॉडजिला ही, क्योंकि दोस्तों आप लोग ध्यान से देखिए जो वहाँ पे एयरक्राफ्ट है वो पूरा पानी के ऊपर है और गॉडजिला पानी का राजा है। ये कहने का मतलब ये कि गॉडजिला ज़मीन पे भी स्ट्रांग है, जैसे कि उसने फाइट की थी किंग गिडोरा से, लेकिन अगर उसकी फाइट पानी के अंदर होती है तो उसे कोई नहीं हरा सकता, यानी पानी में उसकी पावर डबल हो जाती है। यानी दोस्तों अभी इस सीन में गॉडजिला के पास एडवांटेज है और कॉन्ग के पास नहीं। तो यहाँ पे हम लोग एक और सीन देखते हैं जब कॉन्ग को गॉडजिला ने एक बीम से हिट किया और यहाँ पे कॉन्ग जंप कर लिया। लेकिन दोस्तों इसी सीन में हो सकता है कॉन्ग घायल हो गया हो और बाद में हम लोग को कॉन्ग रिकवर करते हुए गॉडजिला से फिर फाइट करते हुए नजर आए। बाद दोस्तों ट्रेलर में हम लोग को एक इंपॉर्टेंट सीन दिखाई देता है। अगर आप लोग कॉन्ग को ध्यान से देखेंगे तो उसके पास गले में एक कॉलर है और शायद उस कॉलर में एक सीरम लगा हुआ है जो कि ग्रीन कलर का है। अब हो सकता है यही वो सीक्रेट हो जिसकी वजह से लोग कॉन्ग को कंट्रोल कर रहे हो, लेकिन दोस्तों ये थ्योरी गलत है क्योंकि मेरे हिसाब से उसके लिए तो वहाँ पे एक लड़की है ही है जो कॉन्ग को बता सकती है उसे क्या करना है। लेकिन ये सीरम का काम कुछ और हो सकता है जो कि है कॉन्ग की हाइट को बढ़ाना। यानी दोस्तों यहाँ पे ह्यूमंस कुछ अलग तरीका यूज़ कर रहे हैं ताकि वो कॉन्ग को और बेहतर कर सके, ताकि वो आने वाले समय में गॉडजिला से फाइट कर सके। यहाँ पर दोस्तों ये ट्रेलर देख के एक चीज़ तो समझ में आ गया कि जो ह्यूमंस है वो भी कॉन्ग की तरफ है और गॉडजिला को हराना चाहते हैं या फिर उसे ख़त्म ही कर देना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे ट्रेलर में एक बात पे फोकस किया गया है कि बचेगा तो सिर्फ एक, और यहाँ पे ये भी कहा गया कि कॉन्ग कभी हार नहीं मानता। और जो हम लोग एक्स देखे थे ट्रेलर में जिससे कॉन्ग गॉडजिला के ऊपर अटैक करा था, वो हो सकता है ह्यूमंस ने बनाई हो उसके लिए। दोस्तों चलिए उस पॉइंट पे जिसका फैंस इंतजार कर रहे थे, यानी कि मेका गॉडजिला। अब यहाँ पे ट्रेलर में हम लोग को दो शॉट दिखाई दिए हैं कि ये बताते कि इस मूवी में दो नहीं तीन मॉन्स्टर सामने आ गए हैं। पहला तो वो टोक्यो वाला सीन जो कि ट्रेलर के पहले हम लोग को दिखाई दिया था मेका गॉडजिला का। उसके बाद ये आप लोग पीछे देख सकते हैं इस आदमी के, हम लोग को मेका गॉडजिला का पूरा कंट्रोल दिखाई दे रहा है। यानी दोस्तों इसके अलावा एक और ऑर्गेनाइजेशन है जो कि ये गॉडजिला बना रही है, और यहाँ पे ये भी कहा जा रहा है कि इस गॉडजिला को बनाने में जो किंग गिडोरा का हेड था वो काम आया है। दोस्तों यहाँ पे ट्रेलर में यानी हम लोग को तीन पार्टी दिखाई दे रही है। एक जो ऑर्गेनाइजेशन है वो किंग कॉन्ग के साथ है, उसे बड़ा बना रही है, और यहाँ पे दूसरा गॉडजिला जो अपनी धुन में है, पता नहीं क्यों गुस्सा आया हुआ है, और तीसरा एक अलग ऑर्गेनाइजेशन है जो कि मेका गॉडजिला बना रही है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे ये भी हो सकता है कि जो ऑर्गेनाइजेशन ने किंग कॉन्ग को बनाया हो उसी ने मेका गॉडजिला को डिजाइन किया हो, क्योंकि वो और मेका गॉडजिला मिलके मेन गॉडजिला को हरा सके। दोस्तों यहाँ पे ट्रेलर का कुछ और सीन आता है जहाँ पे गॉडजिला सिटी को डिस्ट्रॉय कर रहा है, लोगों पे अटैक कर रहा है। लेकिन दोस्तों इसके पीछे दूसरी ऑर्गेनाइजेशन की कोई चाल हो सकती है। यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि जो मेका गॉडजिला है वो दूसरी ऑर्गेनाइजेशन ने इसलिए बनाया है ताकि वो गॉडजिला को भड़का सके। यानी वो ऑर्गेनाइजेशन भी अच्छी तरह जानती है कि गॉडजिला को ख़त्म करना ऐसे आसान बात नहीं है, इसलिए उसी का एक रूप बना के उसी के थ्रू काम करवाया जाए। यानी इनडायरेक्ट वे में यहाँ पे दिखाया जा रहा है ये कि ऑडियंस को कि गॉडजिला गलत है, लेकिन असल में ये जो मेका गॉडजिला है यही सब कर रहा है। तो अगर हम लोग कॉन्ग के एक्स की बात करें तो वो एक्चुअली में गॉडजिला के स्पाइन से बनी हुई है। अब ऐसा क्यों हुआ है? क्योंकि हो सकता है गॉडजिला को उसी का कोई बॉडी पार्ट मार सकता है, जिसकी वजह से यहाँ पे कॉन्ग को वो एक्स बना के ह्यूमंस ने दी होगी। और यहाँ पे ट्रेलर में एक और फाइट सीक्वेंस दिखाया गया कॉन्ग स्कल आइलैंड का, और ये तब का सीन हो सकता है जब ह्यूमंस एक्चुअली में आए हैं कॉन्ग को कैप्चर करने के लिए। यानी दोस्तों वो कॉन्ग को अपने तरीके से कंट्रोल करके मॉन्स्टर बनाना चाहते हैं और वो पता नहीं उसके साथ क्या करना चाहते हैं। लेकिन एंड में तो मूवी में यही होगा कि कॉन्ग आज़ाद होने वाला है, क्योंकि कॉन्ग ज़्यादा टाइम तक किसी ह्यूमंस के कैद में नहीं रहेगा। और यहाँ पर हम लोग एक बिलबोर्ड भी देखते हैं जहाँ पे ये दिखाया जाता है कि गॉडजिला ने कहाँ कहाँ सब कुछ अपना काम किया है। यानी दोस्तों गॉडजिला सिर्फ एक जगह नहीं बल्कि पूरी दुनिया में इधर से उधर कर रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा लोग हैरान हैं। दोस्तों अगर हम लोग बात करें उस स्पेशल एक्स की जो कि कॉन्ग के पास है, तो वो उसे इसलिए भी दी गई है क्योंकि वो गॉडजिला का जो एटॉमिक बीम है उसको ऑब्जॉर्व कर सकती है, जिसकी वजह से कॉन्ग को फिर से कोई ऐसी दिक्कत नहीं होगी। क्योंकि ट्रेलर के पहले सीन में हम लोग देखे थे कॉन्ग उसी की वजह से घायल हो गया था, लेकिन अब उसके पास एक वेपन भी है और वो एक तरह से एक शील्ड भी है जो कि गॉडजिला के अटैक को अच्छे से कंट्रोल कर सकती है। दोस्तों ट्रेलर में हम लोग मेडिसन रसल को भी देखते हैं जिनकी मम्मी ने अपना सेक्रीफाइस कर दिया था। वो अपनी आंख से देखी थी कि गॉडजिला ने कैसे गिडोरा को हराया, तो वो विश्वास करने को तैयार नहीं कि गॉडजिला ऐसा कर सकता है। यानी वो एक होगी जो गॉडजिला की तरफ होगी, ना कि किंग कॉन्ग की तरफ। और वो बताने की कोशिश करेगी कि गॉडजिला जानबूझ के ऐसा नहीं कर रहा, बल्कि कोई ना कोई उसके पीछे है जो उसे ऐसा करवा रहा है। और यहाँ पे जब फाइनली ये सब रिवील हो जाएगा तो यहाँ पे गॉडजिला और कॉन्ग हम लोग को एक साथ दिखाई देंगे। लेकिन दोस्तों मूवी में मेरे हिसाब से किसी भी मॉन्स्टर का एंड नहीं होना चाहिए, क्योंकि इससे ऑडियंस को अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन यहाँ पे फाइट देखने में ऑडियंस को काफ़ी मजा आएगा और दोनों लोग बच जाए और मैकेनिकल गॉडजिला को हरा दे, यही ऑडियंस देखना चाहती है। तो दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो कि रिलेटेड थी इसके ट्रेलर ब्रेकडाउन से। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपके क्या व्यूज इस पर्टिकुलर टॉपिक पे अपने व्यू जरूर कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आप ऐसे यूनिक सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाइएगा। Thank you for watching.